Alexander the Great, one of the greatest conquerors of all time, भाई कौन नहीं जानता इनको। अलेक्जेंडर the great एक philosopher के पास जाता है जो philosopher आराम से पड़ा हुआ अपनी धूप सेक रहा होता है, और उस philosopher के पास जाके कहता है आपको जो चाहिए वो मैं दूंगा, बस आप मुंह खोल के मांगिए। और वो philosopher मस्त अपने धूप सेकते हुए कहता है भाई चाहिए तो सही, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट वो ये है कि भाई बाजू हट जा ज़रा मेरी धूप धूप सेकने दे। सामने के आगे खड़ा हो गया। और ये philosopher था Diogenes ऑफ सिनोपे, साइनोपी, जो भी कहना चाहते हो। प्लेटो ने तक इस philosopher को मैड सोक्रेटिस का नाम दिया था कि अगर सोकरात पागल हो जाते, मैड हो जाते, संकी हो जाते तो कुछ इसी तरीके के philosopher की तरह दिखते। और भाई अपने ज़माने में ना प्लेटो किसी से भी नहीं डरता था, बट diogenes से ना फटती थी। एक ऐसा philosopher जिसने अपने ही कंट्री, अपने ही वतन के सिक्कों को खोटा करना शुरू कर दिया, उसको ख़राब करना शुरू कर दिया, ये कहते हुए कि सिक्के और मटीरियलिज्म की कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती, ये सब तुमको करप्ट करने के लिए, ये सब तुमको भ्रष्ट करने के लिए किया जा रहा है। भाई पब्लिक में खाना पीना एवं हस्त मैथुन, मास्टरबेशन जैसे कि इसकी रोज़मर्रा का एक काम था। Diogenes considered this to be a natural flow, nature's calling है भाई, जब वो कर लो। और ये सोसाइटल नॉर्म्स को ब्रेक करना चाहते थे। मना किया जाएगा यहाँ नहीं खाना, मैं यहीं खाऊंगा, रोक के दिखा लो। मना किया जाएगा यहाँ पेशाब नहीं करना, मैं यहीं मूतूंगा, रोक के दिखा लो। तो ये जो लेक्चर है ना, एक एनेक्डोटल फिलोसफिकल लेक्चर है, मतलब यहाँ पे हम कहानियों का उपयोग करके diogenes की फिलोसफिकल आइडियोलॉजीज को संभालने की कोशिश करेंगे और समझाने की कोशिश करें, क्योंकि diogenes की कोई रिकॉर्डेड फिलोसफी नहीं है, कोई किताब नहीं है, कोई स्क्रिप्चर्स नहीं है, तो उसके बारे में ज़्यादा हिस्ट्री नहीं है। बट लोगों के मुख से बहुत लोगों ने बहुत कुछ सुना है और बहुत कहानियाँ आई हैं, भले ही वो प्लेटो हो या वो एरिस्टोटल हो, फिर या फिर वो स्टोइक्स हो या एग्जिस्टेंशियलिस्ट हो। अपार्ट फ्रॉम his अश्लील हरकतें, जो कि हम इस लेक्चर का भैया मुद्दा नहीं बनाना चाहते, हमारा मुद्दा रहेगा to understand how Diogenes was one of the most savage philosophers of all time और किस तरीके से उनकी फिलोसफीज़ को मॉडर्न वर्ल्ड में इस्तेमाल किया जाता है, स्पेसिफिकली stoicism और एग्जिस्टेंशियलिज्म। अब ना diogenes को समझने से पहले एक इंपॉर्टेंट स्कूल ऑफ थॉट को समझना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है cynicism. और इसके फाउंडिंग फादर diogenes खुद है, जो कि स्टार्ट हुआ नॉर्दर्न टर्की और ग्रीक रीजन से। अब क्या था, diogenes जैसे लोगों को ना ग्रीक में कुनिकोस कहा जाता था, K U N I K O S, spelling एक बार वापस चेक कर लेना, जिसका मतलब होता है कुत्ते या कुत्ता। अब भाई हम एक तरफ बात कर रहे हैं, इतना महान philosopher है, stoicism जैसे, एग्जिस्टेंशियलिज्म जैसे स्कूल ऑफ थॉट्स से इंस्पायर हुए हैं, और इधर उसके ही लोग, उसके ही देश के लोग उसको कुत्ता कह रहे हैं। ऐसा क्यों है भाई? वो इसलिए क्योंकि वो हर एक इंसान को टोकता था जो उसके सामने से गुजरता था, चाहे वो एक छोटे तबके का इंसान हो, चाहे वो एलीट या नोबल कैटेगरी का इंसान हो, सबको कुछ ना कुछ सुनाता था, सबको वो बताता था कि देखो कैसे तुम घुल चुके हो इन सोसाइटल नॉर्म्स में। तो लोगों ने कहा, जैसे कहते हैं ना भैया कुत्ते भौंकते हैं, कुत्तों का काम है भौंकना, रोड पे चलते हैं कुत्ते, कुत्ते तो भौंकेंगे ही, वैसे ही diogenes है भाई, भौंकता है भौंकने दो।
लेकिन diogenes के लिए एक अच्छा सिंबॉलिज्म था। मुझे अभी भी याद है, विराट कोहली से किसी ने ये पूछा था कि आपकी बैटिंग ख़राब होती है, आपके कभी कभार दिन इतने ख़राब जाते हैं, आप इतनी बुरी हालत हो जाती है, लेकिन कैसे अपने को संभाल लेते हो? तो उन्होंने पता है क्या रिप्लाई दिया कि जब मैं घर जाता हूँ, एक ही ऐसी लिविंग चीज़ है जो मुझे इज्जत देती है, भले ही मेरा गेम अच्छा हो भले ही मेरा गेम बुरा हो, वो है मेरा डॉग, मेरा पालतू कुत्ता। उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता मैंने सौ मारे, पचास मारे, दो मारे, तीन मारे, वो मुझे हमेशा खुशी से ट्रीट करता है और जब मैं आता हूँ खुशी से मेरे आके गले लग जाता है। यही चीज़ diogenes ने कही कि कुत्ते live in the present moment, वो वर्तमान में रहते हैं, खुश रहते हैं, उनको पैसों से मोह माया से कोई मतलब नहीं है भाई, वेल्थ से कोई मतलब नहीं है, they are happy, they are living in the present moment. और सबसे बड़ी बात, उनके पास एक सेंस ऑफ फ्रीडम है, स्वतंत्रता है, उससे बड़ी चीज़ क्या हो सकती है। तो diogenes और उनके स्टूडेंट्स को क्यूनिकोई कहा जाता था। diogenes के हम आगे भी कहानियाँ पढ़ेंगे। वो एक बहुत गरीब लाइफस्टाइल जीता था, मतलब जो अपने रोड पे तो आजकल भैया गरीब भी अमीर हो गए, अपने कटोरे पे क्यूआर कोड चिपका के घूमते हैं, सिक्का नहीं है तो भाई क्यूआर कोड स्कैन कर दो, कोई बात नहीं, गले पे क्यूआर कोड लटका के चलते हैं। तो वो तो गरीबों का गरीब था diogenes, बुरी हालत थी diogenes की। एक सेरेमिक के बैरल में रहता था, वो बैरल होता है ना जो गोल सा होता है, जैसे अपनी पानी की टंकी समझ लो, प्लास्टिक की होती है, वो सेरेमिक का था, लकड़ी का था, क्या था, सबकी अपनी कहानी है। diogenes की कहानियाँ बड़ी सुनोगे भाई, आगे पता लगेगा। उसमें रहता था, उसी में खाता था, उसी में पीता था, वहीं रोड साइड समझ लो रहता। अब लेकिन सवाल भाई ये उठेगा कि ऐसी क्या हालत हो गई diogenes की कि इतना दिमाग है, सब कुछ जानता है, इतना इंटेलेक्चुअल है, लेकिन रोड पे रह रहा है, ऐसा क्यों? भाई diogenes जो था ना, एक बैंकर का बेटा था, बहुत अमीर था, एक नोबेल कैटेगरी का आदमी था। बट साइनोप, सिनोप, जो भी तुम साइनोपी जो भी कहना चाहो, वहाँ पे क्या था, इसने सिक्कों को तोड़ना शुरू कर दिया। सिक्के होते हैं ना, जो भी सिक्के, उसके ऊपर कुछ कुछ करना शुरू कर दिया, मिटाना शुरू कर दिया, उसके ऊपर गंदगी करनी शुरू कर दी, तोड़ना शुरू कर दिया, ये कहते हुए कि ये मटीरियलिस्टिक चीज़ें ही यूथ को और इस दुनिया को, इस कंट्री को करप्ट कर रही है। तो इसके चलते उसको और उसके बाप को, वैसे तो उसको कहा जाता है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं उसके बाप को भी, हिस्टोरियंस ये भी कहते हैं, को बाहर निकाल दिया गया था ऑन एग्जाइल, और they were stripped off of everything, सब कुछ हटा लिया गया था, उनके वस्त्र वगैरह सब फाड़ दिए गए थे, सारा पैसा उनका जब्त कर लिया गया था, सारी ज़मीन जब्त कर ली गई थी और उनको वहाँ से भागना पड़ा था। तो ये कहानी है उनकी गरीबी की। और भाई ये जो नीचे देख रहे हो ना, ये ये सब्सक्रिप्शन रेट हमें नीचे लेके आना है, कब होगा ये? हमारी आपसे विनती है जल्दी से जल्दी इसको करिए बाय सब्सक्राइबिंग और लाइक करो इस लेक्चर को, जिससे ये दस लोगों तक और पहुंचे। और भाई डिस्क्रिप्शन हमेशा देखते रहो, कुछ ना कुछ नया आता रहेगा उसमें। और स्पेसिफिकली ये टेलीग्राम की अनाउंसमेंट कम्युनिटी, वहाँ जाओ, ज्वाइन कर लो, बहुत सून आपको अनाउंसमेंट्स मिलने वाले हैं वहाँ पे तगड़े वाले। अब सबसे बड़ी चीज़ इनकी जो थी वो थी rejection of conventional values. Cynics जो होते हैं सोशल स्टेटस, वेल्थ, पावर सब कुछ रिजेक्ट कर देते हो, वो कुछ नहीं चाहिए। इसी से रिलेटेड एक कहानी है। diogenes से एक बार एक इंसान ने पूछा, भैया कि तुम कहाँ से आए हो, कहाँ के हो?
तो उसने कहा भाई मैं कॉस्मोपॉलिटन हूँ। कॉस्मोपॉलिटन मतलब मैं कोई वाद विवाद नहीं करता हूँ लेके, मैं कोई तर्क वितर्क नहीं करता हूँ लेके based on country, religion, sex, race, caste, मैं सबको एक समान मानता हूँ। तो I am a cosmopolitan. और इसी रीज़न से वो पब्लिक में मूत देते थे, लोगों पे मूत देते थे, वो गुस्से में आके नोबल्स पे मूत देते थे, वो वो पब्लिक में खाते थे उस वक्त के ज़माने में। अभी तो हम चलते फिरते भैया मार्केट में अपनी चाट पापड़ी की प्लेट उठाई पेलते हुए जा रहे हैं, लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं कर सकते थे भाई। उस वक्त उसको डिसरिस्पेक्टफुल माना जाता था, वो एटिकेट्स के खिलाफ होता था। Diogenes खा रहा है, पी रहा है, जो करना है कर रहा है, क्यों भाई तुम कौन हो, तुम कहाँ से आए हो, तुम किस खेत की मूली हो, मिलना सबको मिट्टी में ही है, तो तुम होते कौन हो कि ये रूल्स बनाने वाले कि यहाँ खाया जाएगा यहीं मूता जाएगा। तो तुम ऐसी चीज़ें बना सकते हो भाई, बराबरी से ट्रीट करो ना सबको, तुम क्या स्पेशल हो। तो भाई उस बंदे को जहाँ मिलता था हल्का होने की जगह, वहाँ वो हल्का हो लेता था। तीसरा, वर्च्यू और सेल्फ सफिशिएंसी। तो सिनिक्स और Diogenes जैसे लोग ना वर्च्यू, गुण और सेल्फ सफिशिएंसी विच इज़ आत्मनिर्भरता, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मान्यता रखते हैं, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं। तो ना यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंटेड कहानी आती है Diogenes और प्लेटो बाबा के बीच में। तो प्लेटो बाबा ना अपने एकेडमी, द एकेडमी जो प्लेटोज एकेडमी थी, उसमें जब वो पढ़ाते थे तो अपने स्टूडेंट्स को बोला उन्होंने कि भैया इंसान ना एक बिना पंख के पंछी जैसा है, जैसे चिड़िया होती है ना, फेदरलेस बर्ड, फेदरलेस बाइपेड बोला, बाइपेड जो दो पैरों पे चलता है। अब ये बात पहुंच गई Diogenes तक, कैसे पहुंची होगी पता नहीं, किसने पहुंचा दी होगी। Diogenes ने क्या किया, मुर्गी ली और उस मुर्गी को पकड़ा, पंख उखाड़ दिया उसके, और उस मुर्गी को लेके आया प्लेटोज एकेडमी में, सबके सामने भैया क्लास चल रही थी, कक्षा चल रही है, और सबके सामने लेके खड़ा हो गया। ये देखो, ये है, ये है प्लेटो का इंसान, कितना खूबसूरत इंसान है, इस इंसान को देखो कितनी एबिलिटीज़ है इसके पास, पंख नहीं है ना इसके, यही तो प्लेटो कहना चाह रहे हैं। और वहाँ पे सब हंसने लग गए। अब प्लेटो ज़रा वहाँ पे थोड़े घबरा गए, भैया तो अपने शिष्य लोग हंस रहे हैं हमारे ऊपर, तो उन्होंने अपनी बात बदली। हाँ मतलब आ, ये है चिड़िया जो है एक तरीके से ह्यूमंस के तरह है, फेदरलेस बर्ड, बट हाँ थोड़ा सा ये कह सकते हैं कि उसका जो है ना इंसान के पैर पंजे बड़े हैं और फ्लैट नेल्स है उसके, थोड़ा कुछ भी मतलब वहाँ पे घुमा फिरा के प्लेटो ने अपनी बात रख दी। अब यहाँ पे आती है Diogenes का दिमाग। वो क्या कहना चाह रहे थे, वो ये कहना चाह रहे थे कि भाई प्लेटो ने तो चिड़िया से कंपेयर करके बोल दिया कि भाई बिना पंख की चिड़िया है इंसान, बट इंसान का दिमाग कितना कॉम्प्लेक्स है, ह्यूमन एग्जिस्टेंस और ह्यूमन माइंड इतना बड़ा है, इतना ब्रॉड है, और प्लेटो क्या कह रहे हैं भाई पंख उगाड़ दो ये इंसान है, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो ये प्रूफ करता था, ये एनेक्डोट्स थे जो प्रूफ करते थे कि भाई Diogenes was one of the most savage philosopher of all time. Plato उस वक्त के टॉप पॉलिटिशियंस में भी आते थे, टॉप एजुकेटर्स में भी आते थे, टॉप इंसानों में आते थे।
भाई एक बंदा आया जो कचड़े से उठ के आके क्या बोल दिया, प्लेटो के सामने खोल दी, सबके सामने धोती खोल दी। यार ये क्या हो गया, खतरनाक हो गया। प्लेटो भी घबराना शुरू हो गए और प्लेटो ने तारीफ भी बहुत करी थी इस बारे में diogenes की कि दिमाग बहुत है, बस ये है कि ज़रा थोड़ा भटक गए हैं, वरना सोकरात से भी आगे जा सकता था ये इंसान। लेकिन मैं ये कहूँगा कि सोक्रेटिस अगर मैड हो जाते, पागल हो जाते, सनकी हो जाते तो ज़रा diogenes जैसे थोड़ी सी दिखते। फिर ये सैवेज इसलिए थे कि इतनी कॉम्प्लेक्स और इतनी इंटरेस्टिंग फिलोसफी, लेकिन फिर भी मिनिमलिस्टिक लाइफस्टाइल पे डिपेंडेंट रहते थे। मतलब कम से कम किफ़ायती, जितना किफ़ायती हो सके उतना किफ़ायती। एक बार एक और कहानी इंटरेस्टिंग भैया, diogenes भैया की बहुत कहानियाँ हैं। अभी एक और कहानी लाते हैं आपके समक्ष पेश करते हैं हम, तो इरशाद। diogenes एक बार वही अपने बैरल में, अपनी टंकी में बैठ के भैया पानी पी रहे थे, वुडन कटोरा, लकड़ी से जो कटोरा बनाया जाता है उससे। उन्होंने दूर में देखा कीचड़ से भरा हुआ एक छोटा सा पडल था, जो नहीं कीचड़ बारिश के बाद पडल था। एक बच्चा आता है उससे पानी पीने की कोशिश, पडल था या छोटी सी नहर बह रही थी, जो भी था, उससे पानी पीता है। अब प्लेटो, ये diogenes भैया अपना पी रहे हैं मस्त पानी, और उसको देखता है बच्चे को, वो हाथ से पानी पी रहा है। diogenes ने लिया अपना कटोरा, फेंक के मारा। diogenes ने कहा जब ये भैया बच्चा अपने हाथ से पानी पी सकता है तो मैं किस खेत की मूली हूँ, मैं क्यों इस कटोरे की लग्जरी ले रहा हूँ, जब मेरे पास हाथ है मैं भी हाथ से पीऊंगा। This shows their simplistic and unluxurious, अगर अनलग्जूरियस कोई शब्द होता है, लाइफस्टाइल कुछ नहीं है भाई, सिंपल। और सिंप्लिसिटी से उनका मतलब ये क्या चल रहा है दुनिया में। मैं देखता हूँ भाई छोटा सा काम करना है, यहाँ से वहाँ उठ के जाना है, अपने सर्वेंट्स को बुलाते हैं नोबल, या अमीर लोगों से काम ही नहीं होते, हर चीज़ में कोई चाहिए, हर चीज़ में लग्जरी चाहिए, कोई चाहिए खड़ा हुआ चौबीस घंटे पंखा चलता रहे उनको भाई, चाहे गर्मी हो चाहे गर्मी ना हो, उनको बस लग्जरी चाहिए, उनको ऐश चाहिए, उनको आराम चाहिए। इस बच्चे को देखो, इस बच्चे से सीखो जो हाथ से पानी पी रहा है, इसको तो कटोरे की भी ज़रूरत नहीं। At the end of the day प्यास बुझानी है ना, हाथ से पियो, कटोरे से पियो, सोने के घड़े से पियो, बात तो एक ही है, पानी तो अंदर ही जाएगा और निकल भी जाएगा, जो वो लोगों पे निकाल देते थे मार्केट प्लेस में। और ये चाइल्ड वाला, ये बच्चे वाला एनेक्डोट, ये कहानी ये दिखाती है diogenes अपनी फिलोसफी पे खड़े उतरते थे। ये नहीं कि भाई ठीक है भाई पी रहा है अपने छुपा के पानी ज़रा गटक लिया, नहीं भाई वो पी रहा है तो हटाओ, फेंक के मारा, मैं भी उस बच्चे की तरह हाथ से पीऊँगा, मैं क्यों फिर लग्जरी में जीऊँ, मैं ऐसी क्या किस खेत की मूली हूँ, क्या तोप हूँ मैं भाई। फिर है critique of social institution, religion, politics, education, सबके क्रिटिसिज्म देते थे कि यार ये जो कर रहे हैं ना बेवकूफ़ बनाना है तुम्हारा। और इसी को दर्शाने के लिए एक बार diogenes निकल पड़े लैंटर्न लेके, दिन में धूप चमक रही है एकदम, समझ लो बारह एक बजे की धूप चमक रही है लैंटर्न लेके। और लोगों ने पूछा भाई बाबा क्या हो गया आपको, ठीक हो, कहीं छोड़ दें आपको, कहीं गिर विर गए थे? diogenes बोलते नहीं भाई, मैं ठीक हूँ, मैं एक इंसान ढूँढने निकला हूँ, एक ऑनेस्ट इंसान, एक सच्चा इंसान, एक ईमानदार इंसान ढूँढने निकला हूँ। क्या तुमने देखा है? क्या तुमने देखा है? और इसी कहानी से एक इंटरेस्टिंग कहानी याद आती है भाई, अपने नीचा बाबा की। गॉड इज़ डेड लेके निकला है ज़रथुस्त्रा या फिर कोई एक इंसान, क्या लैंटर्न। भाई मैं गॉड को ढूंढ रहा हूँ, क्या तुमने गॉड को देखा है? क्या तुमने गॉड को देखा है? नीचा खुद निकल गए cross roads of Germany, God को देखा है? गॉड को देखा है? मैं गॉड को ढूंढ रहा हूँ। ऐसे ही diogenes से इंस्पायर्ड था वो, उनकी कहानी diogenes से इंस्पायर्ड थी ऑब्वियसली। अब इसमें सोचो कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ें और फिलोसॉफिकल मीनिंग छुपा हुआ है। ब्रॉड डे लाइट, डे लाइट मतलब कि भाई दिन हो रही है, कितना आसान है सब कुछ देखना, सब आंखों के सामने दिख रहा है, आराम से तुम एक ईमानदार इंसान उस ब्रॉड डे लाइट में ढूंढ सकते हो। लेकिन लोगों में झूठ इतना है, फरेब इतना है, पीपल लाई सो मच कि उनको एक लैंटर्न लेके चलना पड़ रहा है। समझ लो कितना कॉन्ट्रास्टिंग है, कड़ी धूप में एक लैंटर्न लेके चलना पड़ रहा है कि हम देखते हुए भी नहीं देख पा रहे, हम चाहते हुए भी नहीं चाह पा रहे, हम ढूंढते हुए भी नहीं ढूंढ पा रहे। एक सच्चा और एक ईमानदार इंसान लैंटर्न लेके ढूंढना पड़ेगा, लेकिन मुझे शायद फिर भी एक ईमानदार इंसान नहीं मिलेगा। अब ये तो रही diogenes की बातें। बड़े इंटरेस्टिंग इंसान थे, बड़े इंटरेस्टिंग कैरेक्टर थे, काफ़ी कम इनके बारे में डॉक्यूमेंटेड चीज़ें, जितना इंटरेस्टिंग इंसान होता है ना उतनी कम डॉक्यूमेंटेशन होती है उसके बारे में, उसकी लाइफ के बारे में। अब इनके जब देहांत हुआ, इनकी मौत हुई, इसके पीछे भी काफ़ी भैया कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज थी। कुछ कहते हैं भाई उनको बीमारी हो गई थी, कुछ कहते हैं कि भाई उनको कुत्ते ने काट लिया था, रेबीज़ वगैरह हो गया था तो वो मर गए। कुछ तो भाई कहते हैं कि उन्होंने ऑक्टोपस कुछ ज़्यादा ही खा लिया था तो उनका देहांत हो गया। कुछ कहते हैं diogenes भैया ने इतनी ज़्यादा धूप सेक ली थी कि खाल पूरी जल गई और वो वहीं पे ख़त्म हो गए। और मुझे जो सबसे इंटरेस्टिंग लगता है वो ये था कि diogenes इतने हद तक अपने को खो चुके थे कि उन्होंने अपनी सांस रोक ली एक दिन कि मैं सांस ही नहीं लूँगा, मैं कोई लग्जरी नहीं लेना चाहता, मैं ऑक्सीजन भी नहीं खींचूंगा भाई। और सांस रोकी और खुद ही ख़त्म हो गए। सबकी अलग कहानी है, सबकी अलग स्टोरीज है। और उनके मरने के बाद कुछ कहते हैं कि उन्होंने बोला था कि भाई मरने के बाद इंसान क्या होगा, मिट्टी में मिल जाएगा ना। इस नेचर ने मुझे इतना सब कुछ दिया, मैं भी इस नेचर को कुछ देना चाहता हूँ। मैं जब मर जाऊँ मेरी, मेरे शरीर को क्या करना, ऑब्वियसली मैं कचड़े में रहा हूँ, मेरे शरीर को कचड़े में फेंक देना या किसी जंगल में डाल देना, वहाँ के पक्षु है ना, जानवर कोई भी है, जो भी पक्षी पक्षु पक्षु क्या बोल दिया मैंने, जानवर वगैरह जो भी है वो खाएंगे और पेड़ पौधे जो मेरी खाद लेंगे उनको ही फ़ायदा होगा, मैं नेचर को गिव बैक कर पाऊँगा। कुछ लोगों ने कहा कि भाई उनका एक अच्छे से क्रिमेशन हुआ था, सेरेमनी हुई थी, उनका फ्यूनरल हेल्ड हुआ था। सबकी अपनी कहानियाँ हैं, सबकी अपनी चीज़ें हैं, बट हमारा यहाँ पे मेन काम ये है कि उनकी फ़िलासफ़ी को समझाना, आगे बढ़ाना और किस तरीके से इन्फ्लुएंस हुआ। और इसका इन्फ्लुएंस हम विस्तार से एक मेगा लेक्चर ला रहा हूँ मैं नीचा के ऊपर, फ्री Wilhelm Nietzsche the ultimate the mega lecture. दो से तीन घंटे का होगा, हो सकता है ज़्यादा भी लंबा वो लेक्चर हो, उसमें विस्तार से हम कवर करेंगे। और इसी के साथ भैया diogenes बाबा का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। एक और छोटी सी चीज़ जो मेरे को अचानक से याद आई, दिमाग में आई, कि एक बार एक पॉलिटिशियन ना diogenes से बहस करते हैं कि भैया, वो तरफ पॉलिटिशियन होता है कि भैया मोशन जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती, तो मोशन वगैरह पे काफ़ी ज़्यादा बहस होती थी। तो उस पर पता है diogenes क्या करते उन्होंने, एक मिनट भाई, उन्होंने कुछ नहीं कहा, उन्होंने कुछ नहीं बोला, वो चुप से खड़े हुए और वहाँ से चल दिए। अब समझने वालों को भैया इशारा ही काफ़ी, diogenes बाबा की जय, भैया diogenes बाबा की जय।